दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट ने एक नया जजमेंट दे दिया है जिसके मुताबिक अब आपको अपने ration card में भी केवाईसी करना होगा। अगर आप केवाईसी नहीं करते हैं तो आपको जो राशन मिलता है वो बंद हो जाएगा। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आपको आखिर कैसे मालूम चलेगा कि आपके ration card का ऑलरेडी ई के वाई सी हो चुका है या फिर नहीं, और अगर केवाईसी नहीं हुआ है तो आपको ऑनलाइन कैसे केवाईसी करना है, और अगर ऑनलाइन केवाईसी नहीं होता है आपके स्टेट में तो आपको कैसे अदर तरीके से केवाईसी करवाना होगा, इन सभी के बारे में हम डिटेल में बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम ये जानेंगे कि आपके राशन का ई के वाई सी ऑलरेडी हो चुका है या फिर नहीं। चाहे जो भी स्टेट से हो, मैं जो तरीका आपको बताऊंगा उस तरीके से आप किसी भी स्टेट का चेक कर सकते हैं कि आपकी ration card का केवाईसी हो चुका है या फिर नहीं। तो उसके लिए सबसे पहले यहाँ पर से आपको प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है। तो प्ले स्टोर को ओपन करके यहाँ पर सर्च बॉक्स में आपको टाइप करना है मेरा राशन। जैसे ही आप टाइप करेंगे तो कुछ इस तरह आपके पास मेरा राशन एप्लीकेशन आ जाएगी, जैसे कि आप देख सकते हैं मेरे पास आ चुकी है। और यहाँ से आपको सिंपल इसको इंस्टॉल करके ओपन कर देना है। तो कुछ इस तरह एप्लीकेशन ओपन हो जाएगी। अब यहाँ पर से आपको सबसे पहले करना है ये कि यहाँ पर आपको थ्री डॉट्स मिल जाएंगे, तो यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके पास बहुत सारे लैंग्वेज के ऑप्शन शो कर दिए जाएंगे। तो आप इन सभी में से जो भी लैंग्वेज समझते हैं उसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। अगर आप हिंदी समझते हैं तो हिंदी पर क्लिक कर सकते हैं। यहाँ पर ये जो मेनू है वो हिंदी में लिखे हुए आ जाएंगे। इसी तरह आप जो भी स्टेट से है, जो भी लैंग्वेज समझते हैं वो यहाँ पर से सिलेक्ट कर देंगे। मैं अभी यहाँ पर फिलहाल इंग्लिश ही रहने दूंगा क्योंकि मैं इंग्लिश भी समझता हूँ, तो यहाँ पर इंग्लिश पर ही क्लिक रखता हूँ। और यहाँ पर कुछ इस तरह का आपके सामने इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन शो कर दिया जाएगा आधार सीडिंग वाला, तो यहाँ पर सिंपली आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर आपको दो ऑप्शन शो कर दिए जाएंगे। सबसे पहला है ration card नंबर का, दूसरा है आधार नंबर का। आप इन दोनों तरीके से जान सकते हैं कि आपके राशन के साथ केवाईसी हो चुका है या फिर नहीं। तो मैं सजेस्ट करूंगा कि आप ration card के जरिए ही जानिएगा। तो यहाँ पर मैं ration card के जरिए ही जानने वाला हूँ, तो इसके ऊपर क्लिक रखता हूँ। यहाँ पर आपका जो भी ration card का नंबर है वो सिंपली यहाँ पर एंटर करके नीचे सबमिट पर क्लिक कर देंगे। अब जैसे ही ration card का नंबर एंटर करके सबमिट पर क्लिक करेंगे तो सबसे पहले तो यहाँ पर आपको आपकी ration card की जो डिटेल होगी वो यहाँ पर शो कर दी जाएंगी, जो कि यहाँ पर आपके किसी भी काम की नहीं है। तो उसके नीचे यहाँ पर आपको कॉलम शो कर दिए जाएंगे जिसमें यहाँ पर लेफ्ट साइड मेंबर नेम लिखा हुआ होगा और उसके सामने यहाँ पर आधार सीडिंग लिखा हुआ होगा। तो आपके ration card के जितने भी नाम है वो सभी नाम यहाँ पर सबसे पहले तो आपको शो कर दिए जाएंगे और उस नाम के सामने यस या फिर नो लिखा होगा। जैसे कि आप देख सकते हैं मेरे ration card में टोटल पाँच नंबर, पाँच नाम है, पाँच मेंबर्स है। तो यहाँ पर मुझे पांचों मेंबर्स के नाम शो कर दिए गए हैं, सभी के नाम के सामने यस यस ही लिखा है। तो क्यों? क्योंकि आ, मेरे ration card के साथ ऑलरेडी सभी मेंबर्स का केवाईसी कंप्लीट हो चुका है, मुझे यहाँ पर केवाईसी करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर किसी भी नाम के सामने अगर नो लिखा है तो आप समझ लीजिए कि उस नाम का आपको केवाईसी करना होगा। मान लीजिए आपके राशन में चार नाम है, उसमें से तीन में तो यस है लेकिन एक में नो लिखा है, तो उस नो वाले नाम का आपको केवाईसी कंप्लीट करना ही होगा। अगर आप एक नाम का भी केवाईसी कंप्लीट नहीं करेंगे तो भी आपको अनाज नहीं मिलेगा। तो ये हमने सीख लिया कि आप कैसे चेक करेंगे कि आपका ration card का केवाईसी कंप्लीट है या फिर नहीं। लेकिन अगर केवाईसी कंप्लीट नहीं है तो आपको केवाईसी ऑनलाइन कैसे करना है, सबसे पहले ये हम सीखते हैं। उसके लिए सबसे पहले कोई भी ब्राउज़र आप ओपन कर लीजिए। यहाँ पर ऊपर आपको टाइप करना है ration card eKYC. आप टाइप करेंगे ration card eKYC और यहाँ पर आप उस स्टेट का नाम लिखेंगे जिस स्टेट से आप है। आप महाराष्ट्र, यूपी, बिहार जिससे भी है, यहाँ पर उस स्टेट का नाम लिख देंगे और आप सर्च कर देंगे। आपको आपके स्टेट की साइट सबसे पहले ही शो कर दी जाएगी, जिसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। दोस्तों, अगर आपके स्टेट में ई के वाई सी होता होगा तो आप ऑनलाइन कर सकेंगे, लेकिन अगर नहीं होता है तो वो आप कैसे कर सकेंगे वो मैं आपको वीडियो के लास्ट में बताऊंगा। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको अपने ration card का नाम एंटर करके नीचे सर्च कर देना है। अब जैसे अपने ration card का नंबर एंटर करेंगे तो आपके उस ration card में जितने भी नेम है वो आपको शो कर दिए जाएंगे और उसकी डिटेल यहाँ पर आपको शो कर दी जाएगी, जिसमें यहाँ पर आपको एक ऑप्शन शो कर दिया जाएगा आधार कार्ड नंबर का। तो यहाँ पर जिस नाम के सामने आधार कार्ड का नंबर लिखा है तो समझ लीजिए कि उस नाम का केवाईसी कंप्लीट हो चुका है, लेकिन जिस नाम के सामने आधार कार्ड का नंबर नहीं लिखा है उसका आपको केवाईसी कंप्लीट करना होगा। तो केवाईसी करने के लिए नीचे यहाँ पर आपको आधार एंड मोबाइल नंबर के बाजू में जो ये बॉक्स होगा वो बॉक्स आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर आधार कार्ड नंबर एंटर करने का ऑप्शन शो कर दिया जाएगा। यहाँ पर अपना आधार कार्ड नंबर एंटर करके इस अग्रीमेंट बॉक्स पर क्लिक कर देंगे और नीचे सेंड ओटीपी पर क्लिक कर देंगे। सेंड ओटीपी पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके आधार के साथ जो मोबाइल नंबर लिंक है उसके ऊपर एक ओटीपी जाएगा। वो ओटीपी आप यहाँ पर एंटर कर देंगे तो आपका केवाईसी कंप्लीट हो जाएगा, आपका आधार कार्ड लिंक हो जाएगा आपके ration card के साथ। तो अब बात करते हैं कि आपके स्टेट में अगर ऑनलाइन केवाईसी नहीं होता है तो आपको क्या करना है। तो आपको करना है ये कि आपका राशन का जो डीलर है उसका कांटेक्ट करना है, उसके पास अपना अपना ration card और अपना आधार कार्ड लेकर जाना है और उसके पास से केवाईसी कंप्लीट कराना है ऑफलाइन। और अगर वो भी नहीं कर देता है तो आपको आपके तहसील ऑफिस का कॉन्टैक्ट करना है, वहाँ पर आपका केवाईसी हो जाएगा। वीडियो पसंद आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जो कि बिल्कुल ही फ्री में होता है।